नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आपका स्वागत है हमारे YouTube channel में। आज हम इस वीडियो में आपके लिए लेकर आए हैं एक बेहद ही खास जानकारी। दोस्तों, आज हम आपको बताने जा रहे हैं कुछ ऐसे फूड्स के बारे में जो डायबिटीज़ के मरीज के लिए काफ़ी फायदेमंद होते हैं और ये आपकी शुगर को रखेंगे कंट्रोल। तो चलिए इसके बारे में विस्तार पूर्वक बात करते हैं। दोस्तों, डायबिटीज़ को कंट्रोल करने के लिए हेल्दी लाइफस्टाइल और सही खान पान ज़रूरी है। डायबिटीज़ के मरीजों में ब्लड शुगर बहुत जल्दी बढ़ जाता है, इसीलिए उन्हें अपने खान पान का ध्यान रखना चाहिए। डायबिटीज़ में ऐसी सब्जियां खाना आपके लिए खतरनाक हो सकता है जिनमें स्टार्च होता है, क्योंकि स्टार्च आपकी ब्लड शुगर को बढ़ाते हैं। जिस तरह मीठी चीज़ें आपके खून में शुगर बढ़ा देती है, उसी तरह स्टार्च भी शुगर बढ़ा देता है। इसका कारण यह है कि स्टार्च वाली सब्जियों में कार्बोहाइड्रेट्स बहुत ज़्यादा होते हैं। वैसे तो ये कार्बोहाइड्रेट्स शरीर में एनर्जी बढ़ाने का काम करते हैं, मगर डायबिटीज़ के मरीज के खून में शुगर भी बढ़ा देते हैं। इसीलिए डायबिटीज़ यानी कि मधुमेह रोगियों को बिना स्टार्च वाली सब्जियां खाने की सलाह दी जाती है। आइए आपको बताते हैं ऐसी ही सब्जियां जिनमें स्टार्च बिल्कुल नहीं होता है। नंबर एक, गाजर। दोस्तों, गाजर डायबिटीज़ के मरीजों के लिए काफ़ी फायदेमंद होती है। गाजर फाइबर का अच्छा स्रोत है, इसीलिए ये आपके खून में बहुत धीरे धीरे शुगर रिलीज करती है। गाजर में विटामिन ए की मात्रा अच्छी होती है और ढेर सारे फायदेमंद मिनरल्स होते हैं। ध्यान दें कि डायबिटीज़ के मरीजों के लिए पकाकर खाने से ज़्यादा बेहतर कच्ची गाजर खाना है। नंबर दो, भिंडी। भिंडी में भी स्टार्च नहीं होता है और डायबिटीज़ के मरीजों के लिए भिंडी बहुत फायदेमंद होती है। भिंडी में घुलनशील फाइबर होता है, इसीलिए ये आसानी से पचती है और शुगर को कंट्रोल रखती है। भिंडी में मौजूद तत्व इंसुलिन के उत्पादन को बढ़ाते हैं। इसके अलावा भिंडी में मौजूद एंटीऑक्सीडेंट्स शरीर को फ्री रेडिकल्स से होने वाले नुकसान से भी बचाते हैं। नंबर तीन, पत्ता गोभी। पत्ता गोभी में भी एंटीऑक्सीडेंट्स और विटामिन्स की मात्रा ज़्यादा होती है, इसीलिए दुनिया के तमाम देशों में सैकड़ों डिशेस में इसका इस्तेमाल किया जाता है। पत्ता गोभी में फाइबर भी भरपूर मात्रा में होता है, इसीलिए डायबिटीज़ के मरीजों को इसका सेवन करना चाहिए। डायबिटीज़ के मरीज पत्ता गोभी को काट कर सलाद के रूप में खाएं या सब्जी बनाकर खाएं। इसके अलावा दूसरे खानों में ड्रेसिंग के तौर पर भी पत्ता गोभी का इस्तेमाल कर सकते हैं। नंबर चार, खीरा। दोस्तों, गर्मियों में खीरा खाना सेहत के लिए अच्छा होता है, क्योंकि खीरे में पानी की मात्रा बहुत ज़्यादा होती है। खीरे में भी स्टार्च बिल्कुल नहीं होता है, से ब्लड शुगर कंट्रोल में रहता है, क्योंकि ये फाइबर से भरपूर होता है। इसके अलावा खीरे में 90% से ज़्यादा वजन पानी का होता है, इसीलिए इसे खाने से पेट भी जल्दी और अच्छी तरह भर जाता है। नंबर पाँच, टमाटर।
दोस्तों, डायबिटीज़ की समस्या के लिए टमाटर का सेवन करना बहुत फ़ायदेमंद होता है, क्योंकि टमाटर में क्रोमियम उच्च मात्रा में पाया जाता है, जो ब्लड शुगर को नियंत्रित करने में मदद करता है। हर रोज़ एक टमाटर खाने से डायबिटीज़ रोगी को लाभ मिलता है। तो देखा दोस्तों, किस प्रकार घर पर ही मौजूद कुछ ऐसी सब्जियां खाने से आप अपने शुगर को कंट्रोल कर सकते हैं। अगर आप भी शुगर की समस्या से ग्रस्त हैं या फिर आपके कोई मित्र या संबंधी शुगर की बीमारी से जूझ रहे हैं तो उनके साथ हमारी ये वीडियो ज़रूर शेयर करें और उनको हमारी ये टिप्स के बारे में ज़रूर बताएं। तो दोस्तों, ये थी हमारी आज की खास वीडियो जिसमें हमने आपको बताई कुछ ऐसी सब्जियां जो मधुमेह यानी कि शुगर के मरीजों के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होती हैं और उनकी शुगर को कंट्रोल करने में भी मदद करती हैं। उम्मीद है आपको हमारी ये वीडियो ज़रूर पसंद आए। दोस्तों, अगर आपको हमारी ये वीडियो फ़ायदेमंद लगे तो इस वीडियो को अपने दोस्तों, मित्रों और संबंधियों के साथ ज़रूर शेयर करें। इस वीडियो को शेयर करके ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ज़रूर पहुंचाएं और लाइक एंड कमेंट करके हमारी वीडियो के बारे में अपनी राय ज़रूर दें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। हम आपको जल्दी मिलेंगे एक और नई वीडियो के साथ। Thanks for watching.